हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं। जैसे हम वीडियो अपलोड करते हैं और आप कमेंट करते हैं उसके नीचे, मैंने बैंक Nifty की वीडियो में भी समझाया है। तो यहाँ पे आप इन कमेंट्स को देखिए, ये वाला, ये नाम बदलते रहते हैं। इन्होंने पहले हमारे ही चैनल का नाम रखा हुआ था, साथ के साथ लोगो भी हमारा ही लगाया हुआ था। और ये आपको कहां पे ले जा रहे हैं, कॉन्टैक्ट ऑन टेलीग्राम। पहली बात तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि अभी तक हमारा कोई भी टेलीग्राम चैनल नहीं है, हम टेलीग्राम पे नहीं हैं और ना ही हम आपसे किसी भी तरह की कोई कोर्स बेच रहे हैं, ना ही कोई पैसों की डिमांड होती है। हम आपको जो भी कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इसलिए अगर कोई हमारे नाम से आपसे पैसे मांग रहा है तो आपको उसे अवॉइड करना है। वो हम नहीं, वो कोई स्कैमर्स है और ऐसे स्कैमर्स से आपको सावधान रहना है। जो आपने मेहनत से अपना पैसा कमाया है उसे सुरक्षित रखना है, किसी भी स्कैमर्स को नहीं देना है। और ये सिर्फ एक दो कमेंट नहीं है, अगर आप नीचे जाएंगे ये चैनल का नाम भी सेम ही रखते हैं। हालांकि जब मैंने पिछली वीडियो में बताया था तो इन्होंने चैनल का नाम भी चेंज कर दिया, लोगो भी चेंज कर दिया। तो आपको ये ध्यान रखना है, हर एक जगह देखिए कहीं पे भी आपको टेलीग्राम पे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं और फिर वहां पे आपको कोर्स बेचते हैं हमारे नाम से और पैसे मांगते हैं। तो अभी तक मैं क्लियर करना चाहता हूं, हमारा कोई कोर्स नहीं है और ना ही हमसे कोई, हम आपसे कोई पैसे की डिमांड कर रहे हैं। तो इसलिए इन चीजों को अवॉइड करें और इन चीजों से दूर रहे। चलो फिलहाल हम एनालिसिस पे चलते हैं और हम देखते हैं कि कल क्या होने वाला है। लेकिन उससे पहले हम एक हल्का सा ऑब्जर्वेशन लेते हैं। यहाँ पे आज हम डिस्कशन करने वाले हैं Nifty 50 का। आप लोगों की काफी डिमांड आ रही थी, हम किसी कारण से Nifty 50 की वीडियो नहीं बना पा रहे थे, पर चलो अब कंटिन्यू रहेगी। तो यहाँ पे आप देखेंगे 28 का एक ऑब्जर्वेशन ले लेते हैं हम कि 28 को मार्केट ने किस तरीके से परफॉर्म किया। जैसे कि आपको एक पर्टिकुलर मार्केट इस रेंज में दिखाई दिया और जब भी कोई भी रेंज में मार्केट जाता है, अब मैंने आपको चार पैटर्न बताए हुए हैं, चारों पैटर्न्स में से आपको कोई सा ना कोई सा पैटर्न्स नजर आ जाएगा। यहां पे आप देखेंगे इस वाले पोर्शन में आपको ये वाला पैटर्न दिखाई दे रहा है। तो जब भी मार्केट किसी भी पैटर्न में या फिर एक रेंज में जाता है, मैं आपको हमेशा कहता हूं कि आपको ट्रेडिंग को अवॉइड करना है, आपको बस ऑब्जर्व करना है मार्केट को और इंतजार करना है, या तो आपको ब्रेकआउट मिल जाए या फिर ब्रेकडाउन मिल जाए। यहां पे आप देखेंगे इस वाले जोन में आपको ब्रेकडाउन मिला है, प्राइस नीचे सस्टेन करा है तो आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिली है। तो जिसने भी इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाया वो मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा। तो यहां पे अगर हम इंपॉर्टेंट लेवल की बात करें तो 17,350 जो कि हमें एक रेजिस्टेंस के रूप में दिखाई दिया है, ये एक इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। साथ ही साथ 17,300 ये भी हमारे लिए एक रेजिस्टेंस के रूप में रहेगा। ध्यान देने वाली बात यह है 17,300 को हमने इसलिए चुना है क्योंकि मार्केट ने पहले इस पे एक मजबूत सपोर्ट दिखाया है और मैंने आपको हमेशा बताया है जब भी हमारे किसी सपोर्ट जोन का ब्रेकडाउन होता है, अगर मार्केट उसे नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ अप्रोच करेगा तो ये एक मजबूत रेजिस्टेंस के रूप में आपको काम करता हुआ दिखाई देगा। तो अगर मार्केट में हमें पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला तो ये 17,300 एक रेजिस्टेंस के रूप में काम कर सकता कर सकता है आपके लिए। और अगर मार्केट इससे भी ऊपर जाता है तो 17,350 आपको एक रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखाई देगा। चलो फिलहाल हम एक नजर डाल लेते हैं प्राइस एक्शन की मदद से सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे। जो हम पहला डिस्कशन करेंगे, अगर मार्केट में आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिली या फिर फ्लैट ओपनिंग देके मार्केट ने आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया, दोनों ही सिचुएशन में मार्केट पॉजिटिव रहने वाला है। इन दोनों ही सिचुएशन में जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 17,200 पे हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिल जाता है फिर आप देखेंगे 17,400 पे आपको दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें हम अगर मार्केट ने आपको गैप डाउन ओपनिंग दे दी या फिर फ्लैट ओपनिंग देके मार्केट ने आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखा दिया, दोनों ही सिचुएशन में मार्केट नेगेटिव रहेगा। इन दोनों ही सिचुएशन में जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है ये 17,000 पे एक सपोर्ट दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन दे देता है फिर आप देखेंगे 16,800 पे हमें दूसरा सपोर्ट यहां पे दिखाई दे रहा है। चलिए एक नजर हम नो ट्रेडिंग जोन पे भी डाल लेते हैं। यहां पे आप देखेंगे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है। ऊपरली वाली लाइन की बात करेंगे 17,216 है, निचले वाली लाइन की बात करेंगे 17,045 है। जब तक मार्केट आपको इस जोन में दिखाई देता है आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है तो आपको मिलेगी बाइंग अपॉर्चुनिटीज, अगर ब्रेकडाउन मिलता है तो आपको मिलेगी सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। क्या ऊपर के लेवल होंगे, क्या नीचे के लेवल होंगे, इनका डिस्कशन हम करते हैं पिवट पॉइंट की मदद से। यहां पे देखेंगे अगर Nifty 50 ने आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है ये 17,248 पे दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है ये 17,368 का दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है जो आपको तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, तीसरा रेजिस्टेंस डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाया गया एनालिसिस वीडियो है। Invest करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका ही होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है ये 17,480 पे दिखाई दे रहा है। वहीं पे आप देखेंगे Nifty 50 में आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाई दिया, ऐसी स्थिति में जो हमें पहला सपोर्ट दिखाई दे रहा है यह 17,052 पे दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो हमें दूसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है ये 16,932 पे दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, जो हमें तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है, यह 16,859 पे आपको तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है। एक नजर अगर हम ऑप्शन चेन पे भी डालें, यहाँ पे आप देखेंगे हमने थर्ड फरवरी की एक्सपायरी सिलेक्ट कर रखी है। कॉल की साइड हम देखेंगे रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट को। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 17,300 पे एक रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे 22.7 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है फिर आप देखेंगे 17,400 पे हमें एक रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे 16.6 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। बात करें सपोर्ट की तो 17,000 पे आपको सपोर्ट नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे 15.7 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया फिर आप देखेंगे 16,900 पे आपको सपोर्ट दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप देखेंगे 9.7 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिल गया फिर 16,800, जो 16,800 है और 17,000 है आपके साथ डिस्कस किए गए हैं। इवन 17,300 भी आपके साथ डिस्कस किया गया है। यहाँ पे आप देखेंगे 16,800 पे आपको 13 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर आप इस चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा जिससे आप आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन पा सके। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.